आज की इस वीडियो में आपको जूनियर इंजीनियर के लिए एक और न्यू वैकेंसी लेकर के आया हूं, जिसमें Diploma B.Tech वाले अप्लाई कर सकते हैं, फ्रेशर एलिजिबल हैं और इसमें कोर ब्रांच जो भी है इसमें दिए गए हैं, इसके लिए वैकेंसी है, आप लोग इसमें एलिजिबल होंगे अप्लाई करने के लिए। ऑल इंडिया से कहीं से बिलोंग करते हैं तो आप लोग इसमें अप्लाई कर पाएंगे। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिए, जिनसे कि सभी जानकारी आपको पता लगेगी। और जूनियर इंजीनियर की कोई वैकेंसी मैं मिस नहीं करता हूँ, ऑल इंडिया से कहीं से भी आती है तो मैं आपको जरूर से बताता हूँ। आप लोग जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, जिनसे कि जो भी सारी वैकेंसीज आएगी Diploma B.Tech वालों के लिए आपको कोई भी वैकेंसी मिस नहीं होगी, सभी मैं कवर करता हूं। आप लोग जरूर से सब्सक्राइब करके रखिए। टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होकर करिए, वहां पर आपको जो भी सारी लिंक पीडीएफ नोटिस आती है मैं अपडेट वहां पर डाल देता हूं, जिनसे कि आप अपडेटेड रह सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है। ये जो वैकेंसी आ रही है, सबसे पहले मैं बता दूं कहां से आ रही है, ताकि जो लोग इसमें इंटरेस्टेड होंगे, एलिजिबल होंगे, अप्लाई कीजिएगा। ये वैकेंसी आ रही है All Indian Institute of Medical Science AIIMS की तरफ से वैकेंसी आ रही है। लोकेशन कहाँ इसकी रहने वाली है तो न्यू दिल्ली। कहाँ पर ये वैकेंसी की पोस्टिंग होगी तो यहाँ पर आप लोग नॉन वैकेंटी पोजीशन पे वैकेंसी निकली है, जिसमें कि AIIMS न्यू दिल्ली, उसके बाद एनसीआई झाझड़ और हरियाणा में आपकी पोस्टिंग होने वाली है। ये इसका लोकेशन रहने वाली है। इसके तरफ से भी एप्लीकेशन इन्वाइट किया गया है। तो ये जो वैकेंसी है मेडिकल फील्ड से आ रही है, तो इसमें बहुत सारे वैकेंसी ऐसे हैं जिसमें मेडिकल वाले के लिए है, मेडिकल वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे अलग अलग पोस्ट हैं, लेकिन इसमें इंजीनियर वालों के लिए भी है। जूनियर इंजीनियर की वैकेंसी है, जिसमें डिप्लोमा सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल तीनों वालों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और आपका इसमें जो बी बी टेक कर रखे हैं वो भी इसमें एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे जूनियर इंजीनियर का पोस्ट है, जिसमें एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपका थ्री ईयर का डिप्लोमा इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग में अगर आप लोग कर रखे हैं तो अप्लाई कर पाएंगे। और प्लस में करके एक डिग्री दिया गया है कि जो कि है रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग में आपका होना चाहिए। उसके बाद इसमें नीचे में डिजायरेबल में करके एक्सपीरियंस वालों के लिए दिया गया कि अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो अच्छी बात है, तो आप लोग एलिजिबल डिजायरेबल में है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो भी एलिजिबल है, नहीं है तो भी अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद नोट में करके लिखा गया है कि जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो हायर डिग्री या हायर एप्लीकेंट्स हैं, जिनके पास हायर डिग्री है, वो लोग भी इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी आपका जूनियर इंजीनियर सिविल की है। लेवल सिक्स की सैलरी मिलती जो भी है सेंट्रल गवर्नमेंट में लेवल सिक्स की, वो आपको इसमें सैलरी देखने के लिए मिलेगी। इसमें थ्री ईयर का डिप्लोमा सिविल इंजीनियरिंग में कर रखे हैं तो अप्लाई कर पाएंगे। और में करके यहाँ पर दिया गया है कि अगर आप लोग हायर अगर डिग्री है आपके पास जैसे कि बी बी टेक तो भी इसमें एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। Experience in civil engineering work अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो डिजायरेबल है, अच्छी बात है, नहीं है तो भी इसमें एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। Next vacancy junior engineer electrical की है। इसमें भी लेवल सिक्स की आपको सैलरी मिलेगी। डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से अगर आप लोग कर रखे हैं डिप्लोमा तो अप्लाई कर पाएंगे। और इसमें भी इलेक्ट्रिकल में अगर किसी के पास एक्सपीरियंस है तो उन लोगों को इसमें प्रेफरेंस दिया जाएगा। और इसमें भी बी बी टेक अगर आप लोग कर रखे हैं इलेक्ट्रिकल से तो अप्लाई कर पाएंगे। सभी के लिए आपका सीबीटी एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। जूनियर इंजीनियर के पोस्ट इसमें तीन पोस्ट हैं, जिसमें कि आपको सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल वालों के लिए है। इसमें आपका सीबीटी एग्जाम्स के आधार पर सिलेक्शन होने वाली है। बाद बाकी के जितने भी बचे पोस्ट हैं सभी में टेंथ ट्वेल्थ का इसमें क्वालिफिकेशन और मेडिकल फील्ड की इसमें डिग्री रखा गया है। इसमें सबसे ताजुब की बात यह है कि बहुत ज़्यादा हाई एप्लीकेशन फ़ीस में डिमांड किया गया है। कोई भी ऐसा फॉर्म नहीं आता जिसमें इतनी हाई लेवल की फ़ी रखी जाती है। इसमें आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे एप्लीकेशन फ़ी इसमें जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए तीन हज़ार रुपये का एप्लीकेशन फ़ीस में रखा गया और एससी एसटी कैंडिडेट और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए चौबीस रुपये का एप्लीकेशन फ़ीस में रखा गया। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए इसमें कोई एप्लीकेशन फ़ी नहीं रखा गया है। ऐसा लग रहा है जैसे कि इन्हीं लोग से लेकर के पैसे और इन्हीं लोग को सैलरी देना है। सोचिए अगर इनमें एक लाख भी फॉर्म जाता है तो कितने सारे इसके अमाउंट जमा हो जाएंगे उनके पास। तीन हज़ार रुपये एक आदमी अगर पे करेंगे तो अगर एक लाख भी फॉर्म जाता है, पचास हज़ार भी फॉर्म जाता है तो सोचिए कितने फ़ी जमा हो जाएगी। तो ये इन्हीं लोग से पैसा लेकर के इन्हीं लोग को सैलरी दी जाएगी। हम मैं आप लोग को रिकमेंड करूँगा कोई भी कैंडिडेट इसमें फॉर्म फिल नहीं कीजिए। आप अगर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, मैं तो सभी बताता हूँ। आप अगर इसमें इंटरेस्टेड हैं, करना चाहते हैं तो कीजिए, चाहे तो इसके कंप्लेंट भी कर सकते हैं, इसका ट्विटर और पे शेयर कर सकते हैं स्क्रीनशॉट लेकर के सभी को टैग करके कि इतनी हाई लेवल की फ़ी क्यों रखी गई है, जिनसे कि अभी आपको पता ही होगा सभी स्टूडेंट्स की सिचुएशन इतनी अच्छी नहीं होती है कि इतनी इतने ज़्यादा एप्लीकेशन फ़ी पे कर सके। अगर आप इसको अप्लाई करना चाहते हैं तो ऑनलाइन मोड से इसको अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। और इसको अप्लाई करने का जो डेट है उन्नीस ग्यारह दो हज़ार बाईस से लेकर के उन्नीस बारह दो हज़ार बाईस के बीच में शाम के पाँच बजे तक इसको अप्लाई कर सकते हैं। बाकी इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोग इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, इसमें सभी कुछ डिटेल्स में दिया गया है। जानने के लिए आपको पीडीएफ डाउनलोड कीजिए, वहां पर आपको सभी कुछ डिटेल्स में देखने के लिए मिल जाएगा। और ये पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर भी डाल दूंगा, तो जरूर से टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होकर रहिए, वहाँ पर आपको सभी अपडेट मिलती रहती है। वीडियो को जरूर से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी जगह पहुंच जाए, और आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए जिनसे कि आने वाली जो भी सारी वैकेंसी आएगी उसकी आपको पता लगेगी।